C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये है अध्याय ग्यारह, क्षेत्रमिति। पृष्ठ संख्या एक सौ अट्ठासी, ग्यारह दशमलव सात, घन घनाभ और बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल। इमरान, मोनिका और जसपाल क्रमशः समान ऊंचाई वाले घनाभाकार, घनाकार और बेलनाकार डिब्बों को पेंट कर रहे हैं। आकृति 11.28 पर गौर कीजिए। आकृति 11.28 यहाँ पर एक घनाभाकार, एक घनाकार और एक बेलनाकार आकृति बनी हुई है। पृष्ठ संख्या एक सौ नवासी। वे यह ज्ञात करने का प्रयास करते हैं कि किसने अधिक क्षेत्रफल को पेंट किया है। हरि उन्हें सुझाव देता है कि प्रत्येक डिब्बे का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना उनकी मदद करेगा। कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए प्रत्येक फलक का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए और इनका योग कीजिए। किसी ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल उसके फलकों के क्षेत्रफलों का योग होता है और अधिक स्पष्ट करने के लिए हम प्रत्येक आकार को एक-एक करके लेते हैं। ग्यारह दशमलव सात दशमलव एक। मान लीजिए आप एक घनाभाकार डिब्बे आकृति ग्यारह दशमलव दो नौ पर गौर कीजिए, को काट कर और खोलकर समतल फैला देते हैं। आकृति ग्यारह दशमलव तीन शून्य पर गौर कीजिए, हमें एक जाल यानी नेट प्राप्त होता है। आकृति ग्यारह दशमलव दो नौ, यहाँ पर एक पेस्ट का घनाभाकार डिब्बा बना हुआ है। इसकी भुजाओं को एल, बी और एच द्वारा दर्शाया गया है। आकृति ग्यारह दशमलव तीन शून्य, डिब्बे को खोलने के बाद हमें एक जाल जैसी आकृति प्राप्त हुई है। डिब्बा कुल छह हिस्सों में बंट चुका है। प्रत्येक भुजा की विमा लिखिए। आप जानते हैं कि घनाभ में सर्वांगसम फलकों के तीन युग्म होते हैं। प्रत्येक फलक का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए आप कौन सा व्यंजक यानी सूत्र उपयोग कर सकते हैं? डिब्बे के सभी फलकों का कुल क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। हम समझते हैं कि घनाभ का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर है क्षेत्रफल एक जमा क्षेत्रफल दो जमा क्षेत्रफल तीन जमा क्षेत्रफल चार जमा क्षेत्रफल पांच जमा क्षेत्रफल छह।
बराबर है h गुणा L जमा b गुणा L जमा b गुणा h जमा L गुणा h जमा b गुणा h जमा L गुणा b। इसलिए कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर है दो, कोष्ठक प्रारंभ h गुणा L जमा b गुणा h जमा b गुणा L कोष्ठक अंत बराबर है दो, कोष्ठक में LB जमा BH जमा HL, जिसमें H, L और B क्रमशः घनाभ की ऊंचाई, लंबाई और चौड़ाई हैं। यदि उपर्युक्त दर्शाए गए डिब्बे की ऊंचाई, लंबाई और चौड़ाई क्रमशः 20 सेंटीमीटर, 15 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर हैं, तो कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर है दो, कोष्ठक प्रारंभ 20 गुणा पंद्रह जमा 20 गुणा दस जमा 10 गुणा पंद्रह कोष्ठक अंत बराबर है दो, कोष्ठक में 300 जमा 200 जमा 150 बराबर है 1300 मीटर वर्ग। प्रयास कीजिए, निम्नलिखित घनाभों आकृति 11.31 पर गौर कीजिए का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। आकृति 11.31 पहले एक घनाभ दिया गया है जिसकी भुजाएँ 6 सेंटीमीटर, 4 सेंटीमीटर और 2 सेंटीमीटर हैं। इसके बाद एक घनाभ दिया है जिसकी भुजाएँ 4 सेंटीमीटर, 4 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर हैं। घनाभ की दीवारें तल एवं शीर्ष के अतिरिक्त फलक पार्श्व पृष्ठ क्षेत्रफल प्रदान करती हैं। उदाहरणतः जिस घनाभाकार कमरे में आप बैठे हुए हैं उस कमरे की चार दीवारों का कुल क्षेत्रफल कमरे का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल है। आकृति ग्यारह दशमलव तीन दो पर गौर कीजिए। अतः घनाभ का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल दो कोष्ठक में h गुणा L जमा b गुणा h अथवा दो h कोष्ठक में L जमा b द्वारा प्राप्त किया जाता है। आकृति ग्यारह दशमलव तीन दो। एक घनाभाकार कमरे की आकृति बनी है। छत और फर्श को दर्शाया गया है। भुजाएँ L, B और H को भी दर्शाया गया है। पृष्ठ संख्या 190 इन्हें कीजिए। एक एक घनाभाकार डस्टर जिसे आपके अध्यापक कक्षा में उपयोग करते हैं के पार्श्व पृष्ठ को भूरे रंग के कागज की पट्टी से इस प्रकार ढकिए कि यह डस्टर के पृष्ठ के चारों ओर बिल्कुल ठीक बैठे। कागज को हटाइए, कागज का क्षेत्रफल मापिए। क्या यह डस्टर का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल है?
दो, अपनी कक्षा के कमरे की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई मापिए और निम्नलिखित को ज्ञात कीजिए। ए, खिड़कियों और दरवाजों के क्षेत्रफल को छोड़कर कमरे का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल। बी, इस कमरे का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल। सी, सफेदी किए जाने वाला कमरे का कुल क्षेत्रफल। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। एक, क्या हम कह सकते हैं कि घनाभ का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर है पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल जमा दो गुणा आधार का क्षेत्रफल? दो, यदि हम किसी घनाभ आकृति ग्यारह दशमलव तीन तीन एक की ऊंचाई और आधार की लंबाई को परस्पर बदलकर एक दूसरा घनाभ आकृति ग्यारह दशमलव तीन तीन दो प्राप्त कर लें तो क्या पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल बदल जाएगा? आकृति ग्यारह दशमलव तीन तीन एक एक घनाभ दिया गया है, एल, बी और एच को दर्शाया गया है। दो, अब इस घनाभ की ऊंचाई और आधार की लंबाई को बदलकर दर्शाया गया है। ग्यारह दशमलव सात दशमलव दो घन, इन्हें कीजिए। एक वर्गांकित कागज पर दर्शाए गए पैटर्न को खींचिए और उसे काटिए। आकृति ग्यारह दशमलव तीन चार एक पर गौर कीजिए। आप जानते हैं कि यह पैटर्न घन का जाल यानी नेट है। इसे रेखाओं के अनुदिश मोड़िए। आकृति ग्यारह दशमलव तीन चार दो पर गौर कीजिए, जिसमें ऐसा ही किया गया है, और घन बनाने के लिए किनारों पर टेप लगाइए। आकृति ग्यारह दशमलव तीन चार तीन पर गौर कीजिए, जहां पर हमें एक वर्ग मिल चुका है। पृष्ठ संख्या एक सौ इक्यानवे ए। इस घन की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्या है? ध्यान दीजिए, घन के सभी फलक वर्गाकार हैं, इसलिए घन की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई समान होती है। आकृति ग्यारह दशमलव तीन पांच एक पर गौर कीजिए। बी, प्रत्येक फलक का क्षेत्रफल लिखिए। क्या सभी फलकों के क्षेत्रफल समान हैं? सी, इस घन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल लिखिए। डी, यदि घन की प्रत्येक भुजा एल है तो प्रत्येक फलक का क्षेत्रफल क्या होगा? आकृति ग्यारह दशमलव तीन पांच दो पर गौर कीजिए। क्या हम कह सकते हैं कि एल भुजा वाले घन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल छह एल वर्ग है?
आकृति ग्यारह दशमलव तीन पाँच। एक, यहाँ पर एक घन बना है जिसकी सारी भुजाएँ L हैं। दो, इसके बाद इस घन को खोल दिया गया है और हमें एक जाल जैसी आकृति प्राप्त हुई है। प्रयास कीजिए। घन ए का पृष्ठीय क्षेत्रफल और घन बी का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। आकृति ग्यारह दशमलव तीन छह पर गौर कीजिए। आकृति ग्यारह दशमलव तीन छह ए, यहाँ पर एक घन बना है जिसकी सारी भुजाएँ 10 सेंटीमीटर की हैं। बी, यहाँ पर एक घन बना है जिसकी सारी भुजाएँ 8 सेंटीमीटर की हैं। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। एक, बी भुजा वाले दो घनों को मिलाकर एक घनाभ बनाया गया है। आकृति ग्यारह दशमलव तीन सात पर गौर कीजिए। इस घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या है? क्या यह बारह बी वर्ग है? क्या ऐसे तीन घनों को मिलाकर बनाए गए घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल 18 बी वर्ग है? क्यों? आकृति ग्यारह दशमलव तीन सात। पहले हमारे पास दो घन हैं जिनकी भुजाओं को बी द्वारा दर्शाया गया है। इसके बाद हम इन दो घनों को जोड़ देते हैं। उसके बाद जो जोड़कर हमें आकृति मिलती है, हम उसे तीन बराबर हिस्सों में बांट देते हैं। दो, न्यूनतम पृष्ठीय क्षेत्रफल का घनाभ निर्मित करने के लिए समान भुजा वाले बारह घनों को किस प्रकार व्यवस्थित करेंगे? तीन, किसी घन के पृष्ठीय क्षेत्रफल पर पेंट करने के पश्चात उस घन को समान विमाओं वाले चौसठ घनों में काटा जाता है। आकृति ग्यारह दशमलव तीन आठ पर गौर कीजिए। इनमें से कितने घनों का कोई भी फलक पेंट नहीं हुआ है? कितने घनों का एक फलक पेंट हुआ है? कितने घनों के दो फलक पेंट हुए हैं? कितने घनों के तीन फलक पेंट हुए हैं? आकृति ग्यारह दशमलव तीन आठ। यहाँ पर एक घन बना है जिसे छोटे घनों में बांट दिया गया है। पृष्ठ संख्या एक सौ बानवे, ग्यारह दशमलव सात दशमलव तीन, बेलन। जितने भी बेलन हम देखते हैं उनमें से अधिकतर लंब वृत्तीय बेलन हैं। उदाहरणतः एक टिन, एक गोल खंभा, ट्यूबलाइट, पानी के पाइप इत्यादि।
इन्हें कीजिए। एक एक बेलनाकार कैन अथवा डिब्बा लीजिए और इसके आधार का ग्राफ पेपर पर बनाइए और इसे काट कर बाहर निकाल लीजिए। आकृति ग्यारह दशमलव तीन नौ एक पर गौर कीजिए। एक ऐसा ग्राफ पेपर लीजिए जिसकी चौड़ाई कैन की ऊंचाई के समान हो। इस पट्टी को कैन के चारों ओर इस प्रकार लपेटिए ताकि यह कैन के चारों ओर बिल्कुल ठीक बैठे। अतिरिक्त कागज़ को हटा दीजिए। आकृति ग्यारह दशमलव तीन नौ दो पर गौर कीजिए। टुकड़ों को एक दूसरे से मिलाकर टेप लगाइए। आकृति ग्यारह दशमलव तीन नौ तीन पर गौर कीजिए ताकि एक बेलन बन जाए। आकृति ग्यारह दशमलव तीन नौ चार पर गौर कीजिए। कैन के चारों ओर लपेटे गए कागज़ का आकार क्या है? आकृति ग्यारह दशमलव तीन नौ। यहाँ पर चार ऐसी आकृतियाँ बनी हैं जिन्हें पहले समझाया गया था। निसंदेह यह आकार में आयताकार है। जब आप इस बेलन के भागों को एक दूसरे से मिलाकर टेप लगा देते हैं तो आयताकार पट्टी की लंबाई वृत्त की परिधि के समान है। वृत्ताकार आधार की त्रिज्या यानी आर और आयताकार पट्टी की लंबाई यानी एल एवं चौड़ाई यानी एच को नोट कीजिए। क्या दो पाई आर बराबर है पट्टी की लंबाई? जाँच कीजिए क्या आयताकार पट्टी का क्षेत्रफल दो पाई आर एच है। गिनती कीजिए कि वर्गांकित कागज़ की कितनी वर्ग इकाई बेलन को निर्मित करने में उपयोग की गई है। जाँच कीजिए क्या यह गिनती दो पाई आर कोष्ठक में आर जमा एच के मान के लगभग समान है। दो, हम बेलन के पृष्ठीय क्षेत्रफल के रूप में संबंध दो पाई आर कोष्ठक में आर जमा एच का निगम दूसरी विधि से भी कर सकते हैं, जैसा निम्नलिखित आकृति में दर्शाया गया है। वैसे ही एक बेलन को काटने की कल्पना कीजिए। आकृति ग्यारह दशमलव चार शून्य पर गौर कीजिए। आकृति ग्यारह दशमलव चार शून्य यहाँ पर एक बेलनाकार आकृति को काटा गया है। उसके बाद हमें एक आयत और दो वृत्त प्राप्त हुए हैं।
आयत की लंबाई दो पाई आर और चौड़ाई एच है। आयत का क्षेत्रफल बराबर है दो पाई आर एच। वृत्त की त्रिज्या आर है और उसका क्षेत्रफल पाई आर वर्ग है। आयत के क्षेत्रफल और दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल को जोड़ा गया है। नोट, जब तक कुछ ना कहा गया हो, हम पाई का मान 22 बटा सात लेते हैं। इसलिए बेलन का पार्श्व पृष्ठीय यानी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल दो पाई आर एच है। बेलन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर है पाई आर वर्ग जमा दो पाई आर एच जमा पाई आर वर्ग बराबर है दो पाई आर वर्ग जमा दो पाई आर एच या दो पाई आर कोष्ठक में आर जमा एच। पृष्ठ संख्या एक सौ तिरानवे। प्रयास कीजिए। निम्नलिखित बेलनों का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। आकृति ग्यारह दशमलव चार एक पर गौर कीजिए। यहाँ पर एक बेलन दिया गया है जिसकी त्रिज्या 14 सेंटीमीटर और ऊंचाई 8 सेंटीमीटर है। इसके बाद एक बेलन दिया गया है जिसकी ऊंचाई 2 मीटर और त्रिज्या 2 मीटर है। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। नोट कीजिए कि किसी बेलन का पार्श्व पृष्ठीय यानी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल आधार की परिधि गुणा बेलन की ऊंचाई के समान होता है। क्या हम घनाभ के पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल को आधार का परिमाप गुणा घनाभ की ऊंचाई के रूप में लिख सकते हैं? उदाहरण चार। एक मछली घर घनाभ के आकार का है जिसके बाह्य माप 80 सेंटीमीटर गुणा 30 सेंटीमीटर गुणा 40 सेंटीमीटर हैं। इसके तल पृष्ठ भाग वाले फलक और पीछे वाले फलक को रंगीन कागज से ढकना है। आवश्यक कागज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। हल, मछली घर की लंबाई बराबर है L बराबर है 80 सेंटीमीटर, मछली घर की चौड़ाई बराबर है B बराबर है 30 सेंटीमीटर, मछली घर की ऊंचाई बराबर है H बराबर है 40 सेंटीमीटर। आधार का क्षेत्रफल बराबर है L गुणा B बराबर है 80 गुणा 30 बराबर है 2400 सेंटीमीटर वर्ग।
पृष्ठ भाग वाले फलक का क्षेत्रफल बराबर है b गुणा एच बराबर है 30 गुणा 40 बराबर है 1200 सेंटीमीटर वर्ग। पीछे वाले फलक का क्षेत्रफल बराबर है L गुणा एच बराबर है 80 गुणा 40 बराबर है 3200 सेंटीमीटर वर्ग। वांछित क्षेत्रफल बराबर है आधार का क्षेत्रफल जमा पीछे वाले फलक का क्षेत्रफल जमा कोष्ठक में दो गुणा पृष्ठभाग वाले फलक का क्षेत्रफल बराबर है 2400 जमा 3200 जमा कोष्ठक में दो गुणा बारह सौ बराबर है 8000 सेंटीमीटर वर्ग। अतः वांछित रंगीन कागज़ का क्षेत्रफल 8000 सेंटीमीटर वर्ग है। उदाहरण पाँच, एक घनाभाकार कक्ष की आंतरिक माप 12 मीटर गुणा 8 मीटर गुणा 4 मीटर है। यदि सफेदी कराने का खर्च पाँच रुपये प्रति वर्ग मीटर है तो उस कक्ष की चार दीवारों पर सफेदी कराने का खर्च ज्ञात कीजिए। यदि उस कमरे की छत की भी सफेदी कराई जाए तो सफेदी कराने का खर्च कितना होगा? हल, मान लीजिए कमरे की लंबाई बराबर है L बराबर है 12 मीटर, कमरे की चौड़ाई बराबर है B बराबर है 8 मीटर, कमरे की ऊंचाई बराबर है H बराबर है 4 मीटर। कमरे की चारों दीवारों का क्षेत्रफल बराबर है आधार का परिमाप गुणा कमरे की ऊंचाई बराबर है दो कोष्ठक में L जमा B गुणा H बराबर है दो कोष्ठक में बारह जमा आठ गुणा चार बराबर है दो गुणा बीस गुणा चार बराबर है एक सौ साठ मीटर वर्ग। सफेदी कराने का प्रति वर्ग मीटर खर्च बराबर है पाँच रुपए, इसलिए कमरे की चार दीवारों पर सफेदी कराने का कुल खर्च बराबर है 160 गुणा पाँच बराबर है 800 रुपए। छत का क्षेत्रफल बराबर है 12 गुणा आठ बराबर है छियानवे मीटर वर्ग। छत पर सफेदी कराने का कुल खर्च बराबर है छियानवे गुणा पाँच बराबर है चार सौ अस्सी रुपए। सफेदी कराने का कुल खर्च बराबर है 800 जमा चार सौ अस्सी बराबर है एक हजार दो सौ अस्सी रुपए। पृष्ठ संख्या एक सौ चौरानवे। उदाहरण छः, एक भवन में 24 बेलनाकार खंभे हैं। प्रत्येक खंभे की त्रिज्या 28 सेंटीमीटर और ऊंचाई 4 मीटर है।
आठ रुपए प्रति वर्ग मीटर की दर से सभी खंभे के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल पर पेंट कराने का व्यय ज्ञात कीजिए। हल, बेलनाकार खंभे की त्रिज्या यानी r बराबर है 28 सेंटीमीटर बराबर है शून्य दशमलव दो आठ मीटर। ऊंचाई यानी h बराबर है चार मीटर। बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर है दो पाई आर एच। खंभे का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर है दो गुणा बाईस बटा सात गुणा शून्य दशमलव दो आठ गुणा चार बराबर है सात दशमलव शून्य चार मीटर वर्ग। ऐसे चौबीस खंभों का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर है सात दशमलव शून्य चार गुणा चौबीस बराबर है एक सौ अड़सठ दशमलव छियानवे मीटर वर्ग। एक मीटर वर्ग पर पेंट कराने का खर्च बराबर है आठ रुपए, अतः एक सौ अड़सठ दशमलव नौ छह मीटर वर्ग क्षेत्रफल पर पेंट कराने का खर्च बराबर है एक सौ अड़सठ दशमलव नौ छह गुणा आठ बराबर है एक हजार तीन सौ इक्यावन दशमलव छह आठ रुपए। उदाहरण सात, एक ऐसे बेलन की ऊंचाई ज्ञात कीजिए जिसकी त्रिज्या सात सेंटीमीटर और कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल नौ सौ अड़सठ सेंटीमीटर वर्ग है। हल, मान लीजिए बेलन की ऊंचाई बराबर है h, त्रिज्या बराबर है r बराबर है सात सेंटीमीटर, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर है दो पाई आर कोष्ठक में h जमा r, अर्थात दो गुणा बाईस बटा सात गुणा सात गुणा कोष्ठक में सात जमा h बराबर है नौ सौ अड़सठ या h बराबर है पंद्रह सेंटीमीटर। अतः बेलन की ऊंचाई पंद्रह सेंटीमीटर है। प्रश्नावली ग्यारह दशमलव तीन एक। दो घनाभाकार डिब्बे हैं जैसा कि संलग्न आकृति में दर्शाया गया है। किस डिब्बे को बनाने के लिए कम सामग्री की आवश्यकता है? ए, यहाँ पर एक घनाभ बना है जिसकी भुजाएँ 60 सेंटीमीटर, 40 सेंटीमीटर और 50 सेंटीमीटर हैं। बी, यहाँ पर एक घन बना है जिसकी सारी भुजाएँ 50 सेंटीमीटर हैं।
दो, अस्सी सेंटीमीटर गुणा अड़तालीस सेंटीमीटर गुणा चौबीस सेंटीमीटर माप वाले एक सूटकेस को तिरपाल के कपड़े से ढकना है। ऐसे 100 सूटकेसों को ढकने के लिए छियानवे सेंटीमीटर चौड़ाई वाले कितने मीटर तिरपाल के कपड़े की आवश्यकता है? तीन, एक ऐसे घन की भुजा ज्ञात कीजिए जिसका पृष्ठीय क्षेत्रफल 600 सेंटीमीटर वर्ग है। चार, रुखसार ने एक मीटर गुणा दो मीटर गुणा एक दशमलव पाँच मीटर माप वाली एक पेटी को बाहर से पेंट किया। यदि उसने पेटी के तल के अतिरिक्त उसे सभी जगह से पेंट किया हो तो ज्ञात कीजिए कि उसने कितने पृष्ठीय क्षेत्रफल को पेंट किया। यहाँ पर ऐसी ही एक पेटी बनाई गई है। पाँच, डैनियल एक ऐसे घनाभाकार कमरे की दीवारों और छत को पेंट कर रहा है जिसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः 15 मीटर, 10 मीटर एवं 7 मीटर हैं। पेंट की प्रत्येक कैन की सहायता से 100 मीटर वर्ग क्षेत्रफल को पेंट किया जा सकता है। तो उस कमरे के लिए उस पेंट की कितनी कैनों की आवश्यकता होगी? पृष्ठ संख्या एक सौ पचानवे। छह, वर्णन कीजिए कि दाईं तरफ़ दी गई आकृतियाँ किस प्रकार एक समान हैं और किस प्रकार एक दूसरे से भिन्न हैं। किस डिब्बे का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल अधिक है? यहाँ पर एक बेलनाकार आकृति बनी है जिसकी ऊंचाई 7 सेंटीमीटर और त्रिज्या 7 सेंटीमीटर है। इसके बाद एक घन बना है जिसकी सारी भुजाएँ 7 सेंटीमीटर हैं। सात सात मीटर त्रिज्या और तीन मीटर ऊंचाई वाला एक बंद बेलनाकार टैंक किसी धातु की एक चादर से बना हुआ है। उसे बनाने के लिए वांछित धातु की चादर की मात्रा ज्ञात कीजिए। आठ, एक खोखले बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल 4224 सेंटीमीटर वर्ग है। इसे इसकी ऊंचाई के अनुदेश काटकर 32 सेंटीमीटर चौड़ाई की एक आयताकार चादर बनाई जाती है। आयताकार चादर का परिमाप ज्ञात कीजिए।
नौ, किसी सड़क को समतल करने के लिए एक सड़क रोलर को सड़क के ऊपर एक बार घुमाने के लिए 750 चक्कर लगाने पड़ते हैं। यदि सड़क रोलर का व्यास चौरासी सेंटीमीटर और लंबाई एक मीटर है तो सड़क का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। दस, एक कंपनी अपने दूध पाउडर को ऐसे बेलनाकार बर्तनों में पैक करती है जिनका व्यास 14 सेंटीमीटर और ऊंचाई 20 सेंटीमीटर है। कंपनी बर्तन के पृष्ठ के चारों ओर एक लेबल लगाती है, जैसा कि आकृति में दर्शाया गया है। यदि यह लेबल बर्तन के तल और शीर्ष दोनों से दो सेंटीमीटर की दूरी पर चिपकाया जाता है तो लेबल का क्षेत्रफल क्या है? यहाँ पर ऐसी ही एक आकृति बनाई गई है। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.